प्रिकली हीट या घमोरिया एक बहुत ही कॉमन स्किन प्रॉब्लम है जिस पे शरीर पे छोटे छोटे लाल रंग के दाने होते हैं जिसमें अक्सर बहुत खारिश होती है। प्रिकली हीट किसी भी उम्र में हो जाती है, पर यह बच्चों में, स्पेशली न्यूबॉर्न बच्चों में ज़्यादा कॉमन है और ये बीमारी गर्मियों के मौसम में देखी जाती है। इस video में हम आपको बताएंगे ऐसे 10 डर्मेटोलॉजिस्ट रिकमेंडेड tips जिससे आप घमौरियों को घर पर ही आसानी से ठीक कर सकते हैं। पर पहले जानते हैं कि घमौरियाँ होने का कारण क्या है। पहला कारण घमौरिया का है टाइट फिटिंग सिंथेटिक कपड़े, क्योंकि ये कपड़े आपके शरीर से पसीने को उड़ने नहीं देते और जब पसीना आपके शरीर पे ज़्यादा देर तक रहता है तो घमौरियाँ हो जाती है। यही कारण है कि घमौरियाँ मोटापे में भी होती है, अक्सर बॉडी फोल्ड्स पे होती हैं क्योंकि यहाँ पे एयर सर्कुलेशन नहीं हो पाता है। तीसरा कारण जो न्यूबॉर्न बच्चों के केसेस में देखा गया है कि उनके स्वेट डक्ट्स अभी डेवलप नहीं होते, इसलिए जो उनका पसीना है वो अच्छे से वेपोरेट नहीं हो पाता है। और आखिर में जो बेड रिडन पेशेंट्स होते हैं उन केस में घमौरियाँ पीठ पे होती हैं बिकॉज़ वहाँ पे एयर सर्कुलेशन नहीं हो पाती है। अब जानते हैं ऐसे 10 tips जिससे आप घर पे ही heat rash को ठीक कर सकते हैं। ये सारे ही टिप डर्मेटोलॉजिस्ट रिकमेंडेड हैं और पेशेंट्स पे ट्राइड हैं। पहला और सबसे इम्पॉर्टेंट टिप है कि आप गर्मी में बाहर ना निकले, स्पेशली बच्चों को बहुत गर्मी में बाहर खेलने के लिए ना भेजें, क्योंकि जब आप गर्मी में बच्चों को खेलने पे के लिए भेजेंगे तो उनको पसीना आएगा और वही पसीना जब शरीर पे सूखेगा तो उनको घमौरियाँ हो सकती हैं। गर्मी के मौसम में घर पहुंचते ही कोशिश करें कि आप ठंडे पानी का शावर लें, जिससे आपका पूरा पसीना जो शरीर पे चिपका हुआ है वो साफ़ हो सके। और उसके बाद आप लूज़ फिटिंग कॉटन क्लोथ्स पहने। कोशिश करें कि सिंथेटिक या टाइट कपड़े ना पहने। जो न्यूबॉर्न बच्चे होते हैं उनको खूब सारे एक्स्ट्रा लेयर्स ना पहनाएं। कोशिश करें कि आप उनको बहुत टाइट से बंडल अप ना करें। ऑल्सो एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है कि अगर आपको घमौरियाँ हो जाएं तो ऑयल या थिक क्रीम्स ना लगाएं, क्योंकि इससे आपका पसीना सूख नहीं पाएगा और घमौरियाँ ज़्यादा हो सकती हैं। घमौरियों में कोशिश करें कि खारिश ना करें, इससे एक तो आपका जो प्रिकली हीट है वो बढ़ जाएगा, दूसरा इन्फेक्शन होने के चांसेस भी बढ़ सकते हैं। घमौरियों पे आप कोल्ड कंप्रेसेस कर सकते हैं। आप एक तौलिए को ठंडे पानी में डालें, उसे निचोड़ें और बार-बार घमौरियों पे प्रेस करें, इससे आपका स्किन सूद हो जाएगा। इसके अलावा बाज़ार से कैलामाइन लोशन ला सकते हैं और घमौरियों पे दो बार लगा सकते हैं, इससे आपको ठंडक भी फील होगी और घमौरियाँ भी कम होंगी। अगर आपकी घमौरियाँ बहुत ही सीवियर हैं तो आप केमिस्ट से जाकर एक माइल्ड स्टीरॉयड जैसे हाइड्रोकॉर्टिसोन क्रीम ले सकते हैं और दो बार लगाएं, लेकिन इस क्रीम को सात दिन से ज़्यादा ना लगाएं। इस केस में ये आपको पिंपल्स भी कर सकती है और इन्फेक्शन का कारण भी बन सकती है। आखिर में अगर आपको बहुत खारिश है तो आप सिट्राजिन की गोली भी खा सकते हैं। अब जानते हैं कि आपको डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए। देखिए, घमौरियाँ वैसे तो दो से तीन दिन में ठीक हो जानी चाहिए। पर अगर आपका रैश तीन से सात दिन से ज़्यादा चल रहा है या उसमें खूब सारी खारिश हो रही है, अगर आपको पस के पॉइंट्स दिख रहे हैं या आपको फीवर भी हो रहा है, इस केस में आपको डॉक्टर को दिखाना ज़रूर चाहिए। आखिर में अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कि हम ऐसी कौन सी स्किन की बीमारी है जिसके बारे में नेक्स्ट वीडियो बनाएं।